बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome है आपका gull food secrets में। कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, सब भले चंगे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ Mutton Raan Roast की रेसिपी, जो कि बहुत टेस्टी बनते हैं और बहुत इजीली बन जाता है। इसको बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि मज़ेदार raan roast कैसे बनाई जाती है।
फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे channel gull food secret को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इससे ये होगा कि मेरे आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा।
raan roast करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक बकरे की रान ली है और इसको अब हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। ऊपर से इसके जो छीछड़े होते हैं, जो ऊपर से एक पतली सी स्किन होती है, वो इसकी अच्छे से उतार लेंगे। तो यहाँ पे मैं भाई की हेल्प ले रही हूँ इसकी स्किन उतारने में। तो भाई इसकी अच्छे से स्किन उतार देंगे, ऊपर वाली जो पतली सी होती है, ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। तो इसके लिए आप कोई भी तेज़ सी छुरी ले लें ताकि ये आसानी से उतर जाए। तो यहाँ पे रान हमारी अच्छे से साफ़ हो चुकी है। मैंने इसको एक दफ़ा पानी से धो लिया है और अब इसके अंदर जो है बड़े बड़े से कट लगा रहे हैं ताकि मसाला जो है वो इसके अंदर तक चला जाए। तो आप देख लें कि किस तरह इसके अंदर कट लगे हैं। तो इसी तरह आपने इसके अंदर बड़े बड़े से कट लगाने हैं। तो इसकी मैरिनेशन के लिए मैंने यहाँ पे एक कप दही का लिया है। दही बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी एक खाने का चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, एक खाने का चम्मच मैंने इसके अंदर हरी मिर्च का पेस्ट ऐड किया है। साथ ही इसके अंदर जाएगा एक खाने का चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ ही इसके अंदर ऐड कर देंगे एक खाने का चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक खाने का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। आप अगर ज़्यादा स्पाइसी खाना चाहते हैं तो आप जो मसाले हैं वो ज़्यादा ऐड कर लें। आधा चाय का चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है और ढाई खाने का चम्मच जो है वो मैंने इसके अंदर नमक ऐड किया है। नमक आप इसके अंदर ज़्यादा ऐड करें क्योंकि हमने इसे जब स्टीम हम इसको करते हैं ना तो इसका नमक जो है वो कम हो जाता है। इस वजह से आप इसके अंदर नमक जो है वो थोड़ा ज़्यादा ऐड करें ताकि अच्छा मसाले के अंदर जो है वो टेस्ट आए। तो अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी एक खाने का चम्मच मस्टर्ड पेस्ट। अगर आपके पास है तो आप इसके अंदर ऐड कर दें, अगर आपके पास नहीं है तो आप ये मत ऐड करें, ये ऑप्शनल है। और आप इसके अंदर एक चाय का चम्मच जो है वो पपीता पाउडर भी ऐड कर सकते हैं ताकि रान जो है वो जल्दी गल जाए। लेकिन मैंने इसके अंदर पपीता पाउडर ऐड नहीं किया है, मैं रान को वैसे ही लो फ्लेम पर इसको पकाऊंगी। तो मसालों को मैं अब अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मसालों को आप थोड़ा सा चेक कर लें कि आपकी जो स्पाइसेस हैं वो अच्छे खासे होने चाहिए, क्योंकि रान जो होती है उस वो फिर अगर हम मसाले जो हैं वो कम ऐड करें तो ये अच्छी नहीं बनती है, फीकी फीकी सी बनेगी और आपको बिल्कुल भी टेस्ट जो है वो अच्छा नहीं लगेगा। तो अब जो मैंने मसाला जो दही के अंदर मिला के रखे हुए हैं वो मैं सारे रान के ऊपर जो है वो लगा दूँगी और जो इसके अंदर हमने कट लगाए हुए हैं उनके अंदर भी मैं मसाला भर दूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं कैसे इसको अच्छे से कवर कर रही हूँ, मसाले के अंदर कोट कर रही हूँ ताकि मसाले जो हैं वो अच्छे से रान के अंदर जो है वो जज़ब हो जाएँ और इसका एक अच्छा सा फ्लेवर आए, टेस्ट आए। तो अगर आप मसालों के अंदर कोई बाज़ारी मसाला ऐड करना चाहते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं अच्छा फ्लेवर के लिए, लेकिन ये मसाले बहुत काफ़ी होते हैं अच्छा टेस्ट लाने के लिए। तो अब इसको हम तीन घंटे तक मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। आप इसको जितना ज़्यादा मैरिनेट करेंगे ये उतना अच्छा ज़्यादा फ्लेवर देगी। तो मैं इसे फ्रिज के अंदर रख दूँगी तकरीबन तीन घंटे के लिए ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। तो यहाँ पे रान को मैरिनेट हुए तीन घंटे हो चुके हैं। तो अब हमें उसे स्टीम करना है। तो स्टीम करने के लिए मेरे पास यहाँ कोई ख़ास बर्तन नहीं था, तो यहाँ पे मैंने एक बिरयानी का जो डब्बा है वो लिया है। जब भी हम होटलों से बिरयानी पैक करवा कर लेकर आते हैं तो हमें ऐसे डब्बों में वो बिरयानी पैक करके देते हैं। तो मैं इसके अंदर जो है वो सुराख करवा रही हूँ, छोटे छोटे से आप इसके अंदर होल कर लें सुई की मदद से। और यहाँ पे ये मेरे पास एक एक्स्ट्रा हमारे घर में कद्दूकस पड़ा हुआ था, ये एक्स्ट्रा है, फजूल है, और इसे मैंने पतीले के अंदर पानी ऐड किया है और इसे मैंने अंदर रख दिया है ताकि हम जो बना रहे हैं वो स्टीम करने के लिए जो मैंने डब्बा बनाया है जिसके अंदर मैंने होल किए हैं, ये इसको मैं ऊपर रख दूँगी और इसके अंदर हम अब रान जो है वो सेट करके रख देंगे। तो आपके घर में भी अगर कोई ऐसा डब्बा पड़ा हुआ है तो आप उसके अंदर होल कर लें और उसके अंदर आप स्टीम कर सकते हैं। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है, स्टीम करने के लिए कोई ख़ास बर्तन नहीं है, तो ये बहुत अच्छा तरीका है। तो यहाँ पे जो रान है वो तीन घंटे हो चुके थे मैरिनेट हुए, तो वो मैंने इसके अंदर रख दी है। और जो उसके अंदर मसाला बचा हुआ जो नीचे बर्तन में रह जाता है पेंदे में, वो मैंने सारा इसके ऊपर डाल दिया है ताकि इसके जो हमने कट लगाए हैं वो फिल हो जाए मसाले के साथ। तो अब हम इसको तीन घंटे के लिए मैं इसको स्टीम करूँगी मीडियम टू लो फ्लेम पे। आपने इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे स्टीम करना है। अगर आपने पपीता पाउडर ऐड किया हुआ है या पपीता, कच्चा पपीता आपने इसके अंदर ऐड किया हुआ है तो शायद इसको स्टीम होने में कम टाइम लगे, लेकिन मैंने इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ ऐड नहीं की है। तो मैं इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे तकरीबन तीन घंटे के लिए इसको मैं स्टीम करूँगी। तो मैंने ऊपर से कवर कर दिया है पतीले को। कवर करने के बाद मैं इसके ऊपर एक मोटा सा कपड़ा जो है वो डाल दूँगी। तो इसका ये मकसद होता है कि जो इसकी स्टीम है वो बाहर ना निकले। तो आप आटे की मदद से भी पतीले को बंद कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसके ऊपर जो है वो एक मोटा सा कपड़ा जो है उसको डबल और ट्रिपल करके मैंने इसको ढाँप दिया है और ऊपर मैंने इसके वज़न रख दिया है ताकि स्टीम जो है वो बाहर ना। तो यहाँ पे तीन घंटे हो चुके हैं इसको स्टीम होते हुए। तो यहाँ से हम वज़न जो है इसका उठा देंगे, कपड़ा भी उठा देंगे और इसको चेक करेंगे कि ये अच्छे से स्टीम हो चुका है। तो माशाअल्लाह आप देख सकते हैं कितना अच्छे से स्टीम हुआ है। बिल्कुल अब मैंने इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे स्टीम किया है और पूरे तीन घंटे मैंने इसको स्टीम किया है। और माशाअल्लाह आप रिज़ल्ट इसका चेक करें कैसे गोश्त जो है वो हड्डियों से अलग हुआ हुआ है।
तो ये बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है और अब हम अगला प्रोसेस करते हैं, इसको निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑयल लिया है, ये मैंने हल्का सा गर्म कर लिया है इसको और अब इसके अंदर हम इसको फ्राई करेंगे। तो फ्राई भी हम इसको लो फ्लेम पे करेंगे। हम कोई भी चीज़ जब हम लो फ्लेम पे पकाते हैं तो उसका एक अलग ही टेस्ट आता है, उसका टेस्ट जो है वो बढ़ जाता है। तो मैं इसे पंद्रह मिनट तक लो फ्लेम पे इसको अच्छे से फ्राई करूँगी जब तक कि इसको अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है, गोल्डन ब्राउन सा। तो आप इसको एज इट इज़ भी खा सकते हैं, इसको आप कोयलों के ऊपर भी आप इसको थोड़ा सा इसको भून सकते हैं, कोयलों के ऊपर भी आप इसको रख सकते हैं। तो इसकी जो बारबेक्यू जो होती है वो बन जाती है, रोस्ट जो ये रान होती है। तो पंद्रह मिनट तक हम इसको फ्राई करेंगे और पंद्रह मिनट के बाद आप इसका रिज़ल्ट चेक कीजिएगा।
तो यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं इसको भूनते हुए, हल्का सा दोनों साइड से हम और फ्राई करेंगे और मैं इसको अलग बर्तन में निकाल लूँगी। और आप देखें कैसे गोश्त हड्डियों से अलग हुआ हुआ है, बिल्कुल अच्छे से ये गल चुकी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये रेडी है सर्व करने के लिए। आप इसको मनपसंद चटनी के साथ सर्व करें। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रेसिपी के मुतल्लिक कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन पे पूछिएगा, मैं आपको इंशाल्लाह ज़रूर रिप्लाई दूंगी। नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।